गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम छोटे ऊ की मात्रा का रिवाइज करेंगे। छोटे ऊ की मात्रा की ये पिक्चर्स दी हुई हैं, उनके नेम लिखे हुए हैं, ठीक है? छोटे ऊ की मात्रा आपको पता है ना कहाँ लगती है? तो इधर देखिए ये छोटे ऊ की मात्रा के ये शब्द दिए हुए हैं, उसके बाद ये वही वाक्य दिए हुए हैं जो हमने पहले भी पढ़े हैं, ठीक है? इसको हम रीड करते हैं। शगुन, सुबह, साबुन, मलकर नहा, फिर गुलाब चुनकर ला, कुलदीप आया, गुलाब लाया, चल सुधा हलवा बना, तुलसी पर दीपक जला, मुनमुन पुल पर मत जा। अब इसको वही छोटी सी कविता है जिसको हमें गाना है। सुन यह बात अरी रुंझुन, लाकर नई सलाई बुन, मीठी मीठी सुरीली धुन, गाती रह गुन गुन गुन। ओके, अब इधर देखिए ये इसकी बुक एक्सरसाइज है। हमें इन पे छोटे ऊ की मात्रा लगानी है। यहाँ दिया हुआ है गड़िया, गड़िया का बना क्या बनाना है? गुड़िया। फिर बलबल का क्या बनाना है? बु ल बु ल, बुल बुल। ये क्या है? बगु ला, गुलाब, कछुआ। जिस अक्षर पर आपको ऊ की साउंड आ रही है, ऊ की आवाज़ आ रही है, उसी पर ही आपने छोटे ऊ की मात्रा लगानी है। अब इधर देखिए हमें खाली स्थान बने हैं। शगुन सुबह, साबुन से नहा, कुलदीप गुलाब चुनकर लाया, सुधा ने हलवा बनाया, मुनमुन पुल पर मत जा, दादी खुश हो जाती हैं, तुलसी पर दीपक जलाते हैं, गुलाब जामुन खाते हैं। ठीक है, ये हमारे छोटे ई की मात्रा है। सबसे पहले आपको अच्छे से चैप्टर रीड करना है, उसके बाद ये बुक एक्सरसाइज आपको सुंदर सुंदर राइटिंग में आपकी बुक में फिल करनी है। ठीक है बच्चों, अब ये देखिए बड़े ऊ की मात्रा दी हुई है। सबसे पहले हमें बड़े ऊ की मात्रा के ये शब्द दिए हुए हैं, पिक्चर्स भी दी हुई हैं साथ में, फिर उनके नीचे उनके शब्द लिखे हुए हैं। उसी तरह ये देखिए यहाँ पर ये शब्द दिए हैं, फिर नीचे इसके वाक्य दिए हैं। हम इसको रीड करते हैं। सूरज निकला डाल पर झूला पड़ गया, नूतन झूला झूली, टीनू भी झूला झूला, पूनम फुलवारी गई, फूल चुनकर लाई, जब भूख लगी तब दूध पीकर आलू पूरी खाए, दीपू तरबूज व खरबूजा काट। ये छोटी सी कविता है। डमरू बजाता मदारी आया, काला भालू साथ लाया, भालू झूम झूम कर नाचा, भालू घूम घूम कर नाचा। ठीक है, आपको ये अच्छे से रीड करना है। ओके, अब ये आगे पहले तो बड़े ऊ की मात्रा के शब्द हैं जो अधूरे हैं, इन पर बड़े ऊ की मात्रा लगानी है। सरज का क्या बनेगा? सूरज। झला का झूला, अमरद का अमरूद। रूपे पीछे लगेगी ये बड़े ऊ की मात्रा। ओके, खजूर, जूता। अब ये इधर देखिए, चित्र देखिए और सही शब्द के आगे टिक लगाना है। काजू, भालू, ये क्या है? आलू, मूली, तरबूज, चूहा। ठीक है, फिर ये इधर इधर देखिए प्रश्न उत्तर दिए हैं, एक ही शब्द में देना है हमें इसका। झूला कहाँ पड़ गया? डाल पर। पूनम क्या लाई? फूल। नूतन ने क्या किया? झूला झूली। झूम झूम कर कौन नाचा? भालू। अब ये उचित मिलान है, ठीक है, आपको पिक्चर देख के इन शब्दों के साथ उचित मिलान करना है। फिर आपको इसमें कलर फिल करना है सुंदर सुंदर, और आपको ये राइट भी करने हैं अच्छे से, इसके लेसन रीड भी करने हैं, मात्राएं अच्छे से रीड करनी है बच्चों। ओके, ठीक है।